कौनसे श्टोक में इनवेस्टर ने ज्याधा कमाया 1 1 2014 को स्टोब प्राइस थी 1 1 2020 को स्टोब प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब निफटी लोईस प्वेंट पे था तब स्टोब प्राइस थी और करण प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1,00,00 रुपए दोनों स्टोक्स में इंवेस्ट किये 6 साल बाद इस इंवेस्टमन की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इंवेस्टमन की वेल्यू हो गई और करंट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टोक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है एक मिनिट के लिए हम ये भी सोचना चाहिए कि दोनों स्टोक्स ने जैसा रिटन पिछले साथ सालों में दिया है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक रिटन दे तो उनकी वैल्यू कहां पहुंचेगी Thank you